जनता पार्टी से हमारा मुकाबला है सोशल मीडिया पर एक बात पर सबसे ज्यादा और वो है कि जिस चीज में ये माहिर हैं फेक न्यूज फैलाने में जब तक किसी को ये मालूम पढ़ता है ये फेक न्यूज है आगे बढ़ जाते हैं कुछ और निकाल लाते हैं तो आप ऐ ऐसे हैं जो यंग माइंड्स हैं सब इन बातों को समझते हैं और उसी शार्पनेस से आप उनका जवाब दे सकते हैं आज यहां से आप बहुत सी बातें सीख रहे हैं अब भारतिया जनता पार्टी के कई स्तर कई स्तर पर इनका ये कार्य होता है जाहे ये बैठकर बिना किस नाम के anonymous नाम से पहलाते हैं fake news चाहे इनके अपने handle से पहलाते हैं एक दूश प्रचार चाहे फिर नीचे ऐसे लगता है कि इनके sympathizer हैं उनके माधियम से करते हैं तो तरह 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 से ये सोशल मीडिया पर दूश प्रचार फ्हलाने की कोशिश करते हैं तो ये तरह तरह से दूश प्रचार फ्हलाते हैं चाहे इनके अपनी party के बारे में हो चाहे अपने नेताओं के बारे में हो चाहे national international कुछ नमूने दिखाए गए उस तरह की बात हो एक होता है सीधा और एक होता है टेड़ा जो influence करता है आम लोगों को लगता नहीं है कि ये भारतिय जनता party द्वारा किया जा रहा है सीधा political attack नहीं होता लेकिन टेड़े धंग से ये mind को mind games खेल कर mind को influence करते हैं जो normal लोग होते हैं वो सोचेंगे कि भारतिय जनता party का propaganda तो नहीं है लेकिन ये आम लोगों में इस तरह की भावना है तो शायद यही ठीक होगा तो ये भी एक तरीका होता है तरह तरह से ये करते हैं लेकिन आप लोगों को चोकनने होना है अब आप जो हैं यहाँ पर बैठे हैं ये हमारी congress party की social media की फौज है सारे हथियार आपके हाथ में होने चाहिए एक तरफ मुद्दों के हथियार होने चाहिए अपने मुद्दे दूसरी और इनकी fake news को counter करना तीसरी बात जो भारतिय जनता party की हमारे state level की भी सरकार की नाकामिया हैं गलत बाते हैं इनको expose करना आपका काम है और उसके अलावा हमारे congress party का जो अपना अपने मुद्दे हैं जो हम लोगों से उठा रहे हैं वो मुद्दों को हमने लोगों के बीच में पहुँचाना है तरह तरह के तरीके हैं मुझसे बेहतर आप जानते हैं Facebook है Twitter है Instagram है WhatsApp है और भी कुछ होगा बहुत कुछ है ज्यादा आप बेहतर जानते हैं तो इन सब सब को आपने देखना है और हर तरीके को आपने अपनाना है सबसे ज्यादा शायद WhatsApp ग्रूप्स होते हैं तो आपने ये देखना है कि कितने ज्यादा से ज्यादा आप WhatsApp ग्रूप्स बनाएंगे और बहुत जल्दी ही उसके माधियम से आप लोगों के बीच में अपनी बात रख सकेंगे तो ये ग्रेट आप लोग जो हैं ये ग्रेट इंफ्लोएंसर्स हैं और यंग माइन्ड हैं आपके तो सबसे ज्यादा शापनेस आप लोगों में है मैं ये समझती हूँ कि जो सोशल मीडिया इस्तेमाल कर रहे हैं और ये हमेशा हमने समझा जैसे जब राजीव जी के समय में कि हमको आगे की और जब बढ़ना है आगे की और देखना है तो हमें यंग माइन्ड को टैप करना है उनको बीच में लाना है हमारे हर प्रोसेस में यंग माइन्ड को इन्वाल करना है तो राजीव जी के समय में उन्होंने जब वोटिंग एज 21 से 18 की तो बहुत बड़ा काम था और आज के दिन मैं आपको बता सकती हूँ मेरे बहुत से साथी जो सोशल मीडिया पर आक्टिव हैं मैं उनसे पूछती हूँ कुछ बाते हैं और वो अपने 20s या 30s में होते हैं हम सोचते हैं यंग हैं यंग हैं काम करें तो कहते हैं नहीं जी नहीं हम तो आपके पास 16-17 साल के बच्चों को लाना चाहेंगी तो मैंने का उनकी तो वोटिंग एज भी नहीं है अभी अठार है पर यह सब को मालूम है वोटिंग एज हो ना हो लेकिन इंफ्लूएंसर्स हैं तो यंग से यंग लोगों को आपने अपने साथ जोड़ना है क्योंकि वो बात रख सकते हैं लोगों के बीच में जा सकते हैं और इनोवेटिव हैं इनोवेटिव होना बहुत ज़रूरी है कि नए आइडियाज को आप कैसे लोगों के बीच में डालेंगे किस तरीके से डालेंगे मुद्दे वही हैं बातें वही हैं हम आपके सामने रखते हैं आप खुद समझते हैं आप खुद सोशल मीडिया के माधियम से भी पिक अप करते हैं इलेक्टरॉनिक मीडिया से भी पिक अप करते हैं और उन सभी विचारों को, उन आइडियाज को आप लोगों के बीच में डालते हैं। तो ये सब चीजें आपको देखनी हैं, सोचनी हैं। मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि ज्यादा तर, शायद 99.9% किवल मेल हैं। लड़कियां कम हैं, लड़कियां कम हैं। लेकिन आप almost 50% को, उनको भी कैसे influence करेंगे। ये भी आपको सोचना पड़ेगा, जब young, bright young minds यहाँ पर हैं, तो वो भी आपको सोचना पड़ेगा कि जो हमारा almost आधा हिस्सा है, population का, उनकी thinking को कैसे आप influence करेंगे। तो वो भी आपको सोचना है, उसमें भी आपको innovation लानी पड़ेगी, कि हम महिलाओं को, लड़कियों को, क्योंकि उसमें young minds में सब हैं, normal population में भी सब हैं, और social media पर सब active हैं, चाहे वो लड़के हों, चाहे लड़कियां हों, तो उस चीज़ को भी आपने सोचना पड़ेगा, कि उनको हम अपने fold में कैसे लेकर आएं, मुद्दे भी होते हैं, कुछ gender specific होते हैं, और कुछ हैं जो neutral हैं, जो सब के बीच में हम डाल सकते हैं, तो इन चीज़ों को भी आपने सोचना है, इन सब बातों को आप लेकर जाएंगे लोगों के बीच में, अभी चुनाव है, चुनाव के समय एक अलग तरह की चुनाव की चुनावती है, इस इस अ बिग मॉमेंट पर आस, और इसको हम ये समझें, कि ये आपको एक opportunity दे रहा है ये मौका, मौका है ये, ये नहीं है कि ये कोई इम्तिहान है चुनाव, इम्तिहान अपनी जग्या है, लेकिन आप लोगों को इसे एक मौके की तरह देखना चाहिए, कि हम इसका ज्यादा से ज्यादा फाइदा इतने चोटे समय में हम कैसे उठा सकेंगे, तो ये बहुत बड़ी ऑपरिचुनिटी है, और मैं आप से कहना चाहूंगी कि अब तो चुनाव है, मैं ज्यादा समय आप लोगों के बीच में नहीं बिता पा रही, मेरा तुमन था कि ज्यादा वक्त लगाते, लेकिन अभी आप यहाँ से जो भी लेकर जाएंगे, यहाँ हर तरह से आप जुड़े होंगे, औरों को जोड़ेंगे, और आगे जाकर आप काम करेंगे, अब यह खटर सरकार की जितनी भी आप गलतियां देखेंगे, हर जगे गलतियां ही गलतियां हैं, पांट साल की इनकी नाकामियां हैं विफलताएं हैं उनको आपने एक्सपोज करना है अभी जो बता रहे थे पहले रिपोर्ट फिर वोट यह हमारा स्लोगन है और इनका जो स्लोगन था 75 वाला वो तो यह खुद ही भूलते जा रहे हैं अब कम से कम इस्तेमाल कर रहे हैं यह 75 तरवाला आकडा क्योंकि इनको मालूम है कि वो बूमरैंग कर रहा है कहीं ना कहीं तो यह असलियत से दूर है असलियत जो है ग्राउंड रियालिटी है जो लोगों से जुड़े हुए हैं उन मुद्दों को भी उठाना है आपने जहां एक और पार्टी का है लोगों की बा पार्टी हमेशा यह कहती है कि यहां पर एक तरफा बात नहीं होती कि वह एक आदमी बैठे और अपनी बात करें और सारे लोग सुनते ही रहें हमने हमेशा जो भी करते हैं हम तयार या जो भी अपनी बात रखते हैं लोगों के फीड़ बैक पर इंपुट्स पर आधारित ह होता है तो आज के दिन आप लोगों के पास भी जो इंपुट्स हैं उनको भी आप इस्तेमाल करेंगे जहां कॉंग्रेस तो दे रही है आपको लेकिन आप भी अपने इंपुट्स इस्तेमाल करेंगे और उसको आप ज्यादा से ज्यादा सोशल मीडिया के माधियम से डिसे अब उल्टा हिसाब भी हो गया यह नहीं है कि केवल आप इनसे influence होंगे ये भी आपसे उतना ही influence होते हैं तो अब ये आपका competition है हम देखेंगे कि आगे आगे आप लोग कितना influence कर पाएंगे मीडिया को भी और वैसे लोगों को भी तो ये भारतिय जंता party की बातें बहुत सार भी तो आप लोगों ने ये देखना है कि लोगों को बताना है कि युवाओं के लिए क्या किया जब आप पूछेंगे कि युवाओं के लिए क्या किया तो सीधा आपको negative result मिलेगा आज के दिन अपने पास drugs का एक बहुत बड़ा मुद्दा है हर्याना में बहुत बड़ा म जैसे लोग हमारे यंग माइंड अगर हमारे यंग लोग यूथ अगर हमारा खराब हो जाएगा तो आगे क्या होगा हमारे समाज का क्या होगा तो ये केवल political बात नहीं है ये हरे को छूती है तो इसके बारे में सरकार ने क्या किया है कुछ नहीं किया है पंजाब में तो ह से आई है यह सरकार की नाकामियों से ही तो आई होगी नोट बंदी से शुरू किया था आपने जी एस्टी से शुरू किया अभी कल ही मैं कल रात को पानी पत में थी मैंने उनसे पूछा कि कैसे चल रहा है आपकी इंडस्ट्री तो वहां पर मुझे बताया गया कि तो अपने आप घड़ती जाएगी और एक आपके सामने जीती जागती बहुत ताजा मिसाल है अभी इन्होंने इम्तिहान रखे थे कलाक के 4862 केवल इतनी नौकरियां थी और 15 लाक लोग थे 15 लाक है ना तो यह तो रिकॉर्ड की बात है अगर इतने लोग आने के सामने हैं सबके सामने हैं मनोरलाल जी मुख्यमंत्री जी इस चीज को नाकार तो सकते नहीं कह रहे हैं कि गलत बोल रहे हैं आकड़े गलत आए हर्याना में हाइस दर्व बताई जाती है अनेंप्लॉइमेंट की 28.7% वो कह रहे हैं गलत है अच्छा गलत है आप बता दो असली तो सड़कों पर दिख गया तीन दिन में 15 लाख बच्चे जब इधर से उधर 200-200 किलोमीटर दूर गए तंग हुए तो वो असलियत यह सवाल है जो पूछने हैं इसमें कोई राजनीती नहीं है और जब आप यह सवाल पूछेंगे रिपोर्ट कार्ड मांगेंगे त हमारा किसान है हमारा मजदूर है गरीब से गरीब आदमी है बताओ आपने उनके लिए क्या किया बच्चों के लिए क्या किया वजीफों का इतना बड़ा गोटाला यह कहते हैं कि हमने साफ सुतरी कहां से रोज नए नए गोटाले इनके सामने आते हैं माइनिंग माफिया ह सारे पेपर लीक होते रहे हैं, तरह तरह की बाते हैं, तो वो साब ने आपने सब एक्सपोज करनी है, इन्होंने अपने कितनों के टिकेट काटे, किस बात पर काटे, कोई तो बात हुई होगी, कोई आपकी नाकामिया हुई होगी, तो आज के दिन कोई कट घर में खड़ा हो और सारी negativity इनके सिर पर है, जवाब इनको देना है, पांच साल इनकी सरकार रही है, कट घरे में आप इनको खड़ा करिए, लोग आपके साथ जुड़ेंगे, क्योंकि जो बाते हैं, ये लोगों की रोज मर्रा की जिन्दगी को छूती है, आज के दिन कोई मतलब नहीं, इनके पास कोई मुद्दे नहीं है, तो NRC ले आओ, 370 ले आओ, फलाना ले आओ, उसका क्या माइन है, एक नागरे कोई मेरा एक यहाँ पर साथी खड़ा होके बता दे, कि 370 का उसके लिए क्या मतलब, कुछ नहीं, मनोर लालची ने खुद जवाब दे दिया, 370 का जवाब आपको मिल गया है उनके द्वारा, कि 370 की इंटरप्रेटेशन उन्होंने आपको दी है, उसका माइन ने दिया है हमारे युवाओं को और हमारी बेहनों को, कि 370 का इंटरप्रेटेशन आप ऐसे लोगों को एक्स्प्लेन वो खुद कर रहे हैं, कि इसका मतलब है, जी हमारे युवाओं की लड़कियों को ले आएंगे, अब ये आप बता रहे हो युवाओं को, 370 का मतलब, पहली बात तो आपकी मानसिक्ता दिखा रहा है, कि आप इसका मतलब आपकी अपनी समझ ये है, तो पहले युवाओं को इतना सक्षम तो बनाओ कि वो अपने इराजय में कुछ कर सकें काम, इतना सक्षम तो पता नहीं कब होंगे कि कश्मीर में जाके जमीन खरीद देंगे, तो ये बाते हैं जो लोगों को समझाने, बाकी आप ल आज के दिन जो देखने में आता है, एक दूसरे से हम कम बात करते हैं और अपने से सोशल मीडिया से ज्यादा एक दूसरे से कम्यूनिकेट करते हैं, तो इसका आप इस्तेमाल कीजिए, मैं आपका धन्यवाद करना चाहती हैं, आज ही आपने इतनी बढ़िया यहां पर वर आपको मैं विश्वास दिलाती हूं कि अभी चुनाओ का दौर है, दस बारा दिन की बात है, इसमें आप भी लगे होंगे, मैं भी लगे होंगे और हमारे सबी साथी प्रदेश भर में लगे हुएं अपने अपने काम में, तो इस काम में आप जुड़ जाएए, विश्वा आपको भी मालूम है, तो जो परफॉर्म करेगा, उनकी भी हम पहचान करेंगे कॉंग्रिस पार्टी की और से, और आप सबसे भी हम मिलेंगे और फीड़ बैक लेंगे, क्योंकि सोशल मीडिया एक ओन्गोइंग चीज है हमारे पार्टी के लिए, लेकिन मैक्सिमम जो पीक पर होता है, चुनाव में होता है, और मैं आप सबसे आवान करती हूँ, और आप से उमीद करती हूँ, कि अगले 10-12 दिन आप पूरे एक सोल्जर्स की तरह, आमी की तरह, योधाओं की तरह, रन में उतरेंगे, और फते हासिल करेंगे, मेरी बहुत-बहुत आप लोगों को चुब कामनाए है, धन्यवाद